कि नमस्कार दोस्तों आप देख रहे हो ट्यूप स्प्रीट आप कमर्स और आपके साथ में हरू राकिश बेवाद दोस्तों गुजराज इनिवर्सिटी ने फाइनल याज बिकॉम, BBA, MBA का अंगरेजमिशन लेवल का जो फास्ट मेरिट है जिसका आप वेड कर रहे हैं जिसका आप फाइनल मेरिट भी बोल सकते हैं वो डिकलेट कर दी है अब मेरिट आने के बाद आपको मेरिट आया फाइनल मेरिट उसमें वही कोलेज आपको अलोट दी गई तो अब आपको क्या कोलेज में जाना था और आपको जो अलोट की देए वो कोई और कोलेज है तो आपको क्या प्रोसेस करने हैं अब कोई जालोग नहीं है तो आपको क्या करना है यह तीन क्वेस्टन जो है जो बिक क्वेस्टन है आपके माइंड में जिसका सौल आपको यह वीडियो में मिलने वाला है तो सुन करते हैं सबसे बहुत है तो तो आपको क्या करना है कि आपको क्या क्या करना है तो एक करसर है वहां पे क्लिक करना है payment of fees and concept for reporting उसमें आपको क्लिक करने के बाद आपको online fees and online reporting मेश जाना है online fees पे करनी है online reporting बिन्हाँ अब online reporting करने के बाद जब आप online reporting ब करना है तो आपका provisional admission हो जाएगा अब अब नेक्स टेप आपको क्या आपको ऑनलाइन कुछ प्रेंट निकाल लिए एक तो आपने जो फॉर्म सब्मिट किया था वो फॉर्म के प्रेंट निकाल लिए है सेंगेंड जो आपको कॉलेज अलोर्ड की गई है उसकी प्रेंट निकाल लिए है कि मसें आपने जो फॉर्म सब्मिट किया था उसकी fürn इसके बाद आपको कंश ओलाइन पाई किस कर लिए उसकी प्रेंट यह तीन प्रिंट निकाल के आपके पास रखने हैं और जब कॉलेज भी और से एड्मिशन की कोसे स्टार्ट हो जाएगी तब आपसे यह तीन प्रिंट प्लस आपके औरीजन डॉकिमेंट्स एंड उसके एक एक कॉपी एक कॉपी आपको रखना और जो लेके जाना है आपको कॉलेज भी और से एड्मिशन स्टार्ट हो जाएगी तब आपको बुलाएंगे और आपको यह सारी चीज़े लेके कॉलम में जाना है तीन प्रिंट जो आपको निकाल ली है और उसके बाद आपके औरिजन डॉकिमेंट्स जो भी कासटी है जो भी आपके 10-12 के और और उसके एक यक जलब स्काव भी रखना है कॉलेज में वहां पर वेरिफिकेशन होगी नरी प्रिफिकेशन के बाद कोई अरव नहीं थी तो आपका अप्गैशन ऊपर कंपों जाये तो अब यह होगा आपका अपर आपको जाना था आपने कोई और को यहां तो आपको अमें लेना है आपको आपनी जाना आपको को अब को को है। तो अब क्या करना है जब second round start होगा इसको बोलें गिए resuppling round resuppling round के लिए जो date declare होगी वो date में आपको login में जांके concept deny सम्मध ही देनी है कि आपको second round में second round में हिस्सा लेना है अब इसका मतलब क्या होगा second round में क्या होगा तो आपको choice filling करनी पड़ेगे और वो choice filling करने के पाद आपको कोई college meditation नहीं मिला है तो भी आप choice filling कर सकते हो आपको college meditation में दे चुका है पर आपको नहीं लेना है तो आप resuppling round में जाओगे choice filling करोगे अब उसके बाद होगा क्या तो उसकी merit आएगी जैसे ये merit आए पैसे उसका merit आएगा अब आपके पाँस दो option है दो आपका merit जब second round का आ चुका आपने first round में आपको XYZ college admission मिला था पर आपको नहीं जाना है आपको ABC में जाना है second round में आपको कोई MNP नाम की college में admission मिला, ABC में नहीं मिला कौनसी college में admission मिला MNP में मिला तो क्या होगा आपको ABC तो नहीं मिलने वाली अब आपका XYZ में लगा था वो cancel हो जाएगा और आपको कहां पर जाना पड़ेगा MNP college में जाना पड़ेगा मैं इससे समझा लोगू, देखो, first round में आपको जाना थे admission, आपका लगा थे XYZ में, तो आपने फीस बर्दी, चलो, पीस बर्दी, reporting online कर दी, और फिर आपने आपको मिल रही MNP college, अब आपको MNP college अलब हो गएगी, तो उसका मतलब भी हो गएगी, आपको जाना पड़ेगा MNP, अब अगर आपने फीस बर्दी है, for example, कि जो X, जो X वैसे college थी, वो college self finance थी, और इसके फीस बर्दी अप्रोच, suppose 5,800 थी, और आपको जो अभी लगी, वो भी self finance है, उसकी पीस सहम है, 5,800 थी, तो क्या करना है, तो आपको डिफरेंस में कोई फीस बर्दी पे करनी है, बट अगर क्या होगा, कि आपने जो college में पहले मतला, जो online fees pay कर दी थी, suppose कि वो 2000 थी, और अब आपको जो total fees pay करनी है, वो 5,800 है, तो आपको जो difference amount है, 5,800 बैसे 2,000 ही कार देंगे, तो 3,800 आपको pay करनी पड़ेगी, यहां है, online, और अगर आपने जो फीस पहले पे कर दी थी, वो 5,800 है, और आपको अभी जो college में लगा है, वो college की fees है, 2000, तो आपको उपर की difference की amount, wizard university की आपर से check से आप वो मिल जाएगी, wizard university की आपके जाएगा, और वो amount आपको मिल जाएगी, वापस मिल जाएगा, तो payment के लिए आप देवी कर दो, अगर आपको payment करना होगा, तो online difference दिखाएगे, और payment नहीं करना होगा, तो zero आए करना है, और payment कर दिया है, तो आपको difference दिखाएगे, okay, clear, तो अब बात करें, कि आपको, ABC में जाना था, XYZ लगी थी, और अब MNP लगी, तो आपको MNP में जाना पड़ेगा, XYZ में अब आप नहीं जा सकते हैं, और अगर आपको ये round में, second round में, MN call मतलब कोई college नहीं मिल करना है, तो ये जी process, और जिसका first round में admission नहीं लगा, उसको भी, थर्ड question जो था, हमारा, ये round में admission नहीं मिला, तो क्या करना है, तो उसके लिए भी simple है, concept में जाके जब resuppling आएगा, concept में जाके tick करना है, accept करना है, मतलब उसको मंजूरी देनी है, और फिर उसको subling round में जाएगा, और फिर इसमें जो college उसको अलट कीजी, जो college उसको मिले थी, वो college में जाके जाके, जो college मिले उसको online चीज, और online recording करना है, और फिर जब college उसको आएगा, तो बहाँ जाके, डोकिमेंट सब्मीट करना है, तो यह की process, अगर आपका number लगा है, और आपको admission लेना है, आपका number लगा, आपको admission नहीं लेना है, और आपका number नहीं लगा, फिर आपको क्या लेना है, यह तिन concept था, मैं रिपिक करूं, अगर आपने release पे कर दी है, और online reporting कर दी है, तो भी अगर आपको वो college में नहीं जाना, तो आप second round में पार्ट ले सकते हो, जिसको हम बोलेंगे, resuppling round उसमें आप इसा ले सकते हो, उसमें आप अपनी college choice कर सकते हो, और फिर अगर अगर आपको वो round में कोई college नहीं मिलती, तो first round में जो college म आपको आपकी cancer हो जाएगी, तो दोस्तों आप आए, और अगर अगर अगर, ये round में, second round में भी आता, कोई college में फॉर्स में नहीं लगा, second में नहीं लगा, तो third round आएगा, जाकर vacancy देखी जाएगी, और इसके हिसाब से आप permission मिल जाएगा, तो I hope आपकी ये अगर दूर ह हो गई होगी, online piece कैसे pay करनी है, वो online process है, I think आप सब को आती होगी, क्योंकि आपके pin jacket की है, so उसमें आप video की कोई ज़रूत नहीं है आपको, so आपकी ये conclusion, ये video से solve हो गई होगी, अगर ये video पसन आए, तो like करो और अपने fans को share करो, and thank you for watching,